Friends, Manisha ki chhoti si rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ poha की recipi शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने एक प्लेट में poha, प्याज कट करके, टमाटर, हरी मिर्च, कढ़ी पत्ता, थोड़ी सी मूंगफली, थोड़ा सा किशमिश और थोड़ा सा काजू लिया है। पोहे में काजू और किशमिश डालने से एक अलग सा फ्लेवर आता है। आइए बनाते हैं poha. एक कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा ऑयल को गर्म किया है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कढ़ाई में तेल गर्म हो चुकी है, उसमें मैंने सबसे पहले हरी मिर्च को ऐड किया है, उसके बाद प्याज को ऐड किया है, उसके बाद मैंने इसमें टमाटर को ऐड किया है। टमाटर को थोड़ी देर पकने के लिए देंगे। पोहे इस तरह से poha बनाना बहुत आसान है और बहुत जल्द बन भी जाती है। आप इसे सुबह में बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और सभी ब्रेकफास्ट में अच्छे से इसे खा सकते हैं। तो मैंने इसमें कढ़ी पत्ता ऐड कर दिया है। कढ़ी पत्ता पक रही, उसमें मैंने मूंगफली डाल दी। मूंगफली डालने के बाद उसे थोड़ा सा पकाएंगे। मूंगफली पक रही है, अब मैंने इसमें थोड़ी सी हल्दी ऐड की है, थोड़ा सा नमक ऐड किया है। उसके बाद उसमें काजू और किशमिश डाल दिया है। अब मैं इसमें poha ऐड करूँगी। पोहे को मैंने अच्छे से धोकर थोड़ी देर भीगने के लिए भिगोकर छोड़ दिया था। अब देखिए मेरी poha की recipi बनकर तैयार हो गई है। ये बहुत जल्द बन जाती है और बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। तो ये मेरा recipi सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.